मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel. दोस्तों, अगर आपको कहानी अभी तक पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करते रहिए, कमेंट ज़रूर करिए, प्लीज़ कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए जानते हैं कहानी में आगे क्या हुआ। रात का समय था। रहीम और निशांत दोनों खेत पे थे। निशांत रहीम को नहर पे लेके गया, जो कि चांदनी रात में चमचमा रही थी। दोनों सिर्फ बॉक्सर्स में थे और फिर बारी बारी पानी में कूद पड़े। दोनों लड़के बढ़िया तरीके से तैर रहे थे। वो पानी की हर लहर का आनंद ले रहे थे। चांद की रोशनी में रहीम का बदन चांदी सा चमक रहा था और निशांत उसको प्यार भरी नज़रों से देख रहा था। रहीम ने पानी उड़ाया निशांत पर और रहीम पानी के अंदर चला गया। निशांत ढूंढने की कोशिश कर रहा था कि रहीम कहाँ है और फिर रहीम निशांत के पीछे से निकला और उसने निशांत को कस के पीछे से अपनी बाहों में जकड़ लिया, अपनी बाहों में उसे कैद कर लिया। रात में वो ठंडी हवा और पक्षियों के गीत दोनों को नाचने पे मजबूर कर रहे थे। निशांत ने रहीम को अपनी तरफ खींच लिया और उसके पीछे चला गया और फिर रहीम निशांत के कंधे पे अपना सर रखे उन पक्षियों के मधुर संगीत पर हल्के हल्के अपने कदम थिरकाने लगा। थोड़ी देर ऐसे ही दोनों एक दूजे में खोए रहे। फिर निशांत ने रहीम को अपनी तरफ घुमाया और उसके लबों पे अपने लब सजा दिए। दोनों खोते गए एक दूजे में। फिर पानी से बाहर आए, कपड़े पहने और रहीम निशांत की बाह पे अपना सर रख के सो गया। दोनों उस रात चैन की नींद सोए। कोई फिक्र नहीं थी उन्हें दुनिया की, पर कल का सवेरा एक बड़ा बदलाव लेकर आ रहा था जिससे दोनों अनजान थे। तड़के जब रहीम खाला के घर गया तो उसने देखा खाला सामान पैक कर रही थी। रहीम बोला, हम कहीं जा रहे हैं क्या? खाला बोली, हाँ बेटा, क्योंकि तुम्हारे अब्बू की तबीयत नाजुक है। ये सुनकर रहीम सन्न रह गया। उसने खाला से पूछा, कितनी देर में निकलना है और क्या हुआ अब्बू को? खाला ने रहीम को ज़्यादा कुछ तो नहीं बताया, पर उससे बोली, तू टेंशन मत ले, बस तैयार हो, हमें निकलना है। रहीम जल्दी से दौड़कर निशांत के पास गया। उसने निशांत को सब कुछ बताया कि उसे जाना होगा, पर वो सर्दियों की छुट्टी में आएगा क्योंकि अभी उसके अब्बू की तबीयत ख़राब है। जल्दी जल्दी में निशांत उसका नंबर नहीं ले पाया, पर रहीम ने निशांत का नंबर ले लिया था। उसने बोला था वो कॉल करेगा।
अब ट्रेन तो तुरंत नहीं मिलती तो कार से ही निकल पड़े। आठ घंटे का सफ़र पहाड़ सा बीत रहा था रहीम पे। उसे अपने अब्बू से बेहद प्यार था। जैसे ही वो हॉस्पिटल पहुंचा, उसने अम्मी से पूछा, क्या हुआ है? तो उन्होंने बताया कि वो बेहोश हो गए थे। डॉक्टर ने बताया है उन्हें ब्रेन ट्यूमर है, तो अब उनका ऑपरेशन होने है। रहीम को एक और झटका बैठा। वो ये सब सुनकर दंग था कि आखिर उसके अब्बू के साथ ऐसा कैसे कुछ हो गया, क्योंकि वो तो बेहद नेक इंसान है। रहीम को एक और झटका बैठा जब उसे पता चला कि उसकी अम्मी ऑपरेशन के पेपर्स पर साइन करने को तैयार नहीं है, क्योंकि वो आखिरी स्टेप था जिससे उनको बचाया जा सकता था। रहीम ने बेहद कोशिश की अपनी अम्मी को समझाने की, पर वो समझना नहीं चाहती थी। वो अपने पति को खोना नहीं चाहती थी। तो फिर रहीम ने ही हिम्मत करके डॉक्यूमेंट्स पर साइन किया। लगभग चार घंटों तक ऑपरेशन चला और रहीम ने दुनिया भर के सारे भगवान, अल्लाह सबसे दुआएं कर डाली और सबने उसकी सुनी भी। उसके अब्बू का ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया। अगले 48 घंटों तक किसी को उनसे मिलने नहीं दिया गया। निशांत रहीम की कॉल का इंतज़ार कर रहा था, पर उसका कॉल ना आने पर उसने रहीम के खालू को कॉल मिला दिया और उनसे सारा हाल पूछा और रहीम के बारे में भी पूछा। खालू ने रहीम को फ़ोन दिया तो रहीम रो पड़ा। निशांत ने उसे हिम्मत दी और कहा, देखो ऑपरेशन तो अच्छे से हो गया, अब तुम घबराओ नहीं, अब्बू ठीक हो जाएंगे। रहीम बोला, काश आप यहाँ होते मेरे साथ। निशांत रहीम को समझा ही रहा था और समझाते हुए उसने रहीम को शांत किया। 48 घंटों के बाद जब रहीम पहली बार अपने अब्बू को देखने जा रहा था, वो भी ऑपरेशन के बाद, वो आईसीयू के दरवाजे का खुलने का इंतज़ार कर रहा था। उसकी आंखों में आंसू थे। लिफ्ट का दरवाज़ा खुला। अरे तुम तुम यहाँ? खालू किसी से बात कर रहे थे। रहीम ने पीछे पलट के देखा, उसका निशांत वहाँ आ गया था उसके लिए, और रहीम ने भाग के उसको गले लगा लिया। निशांत ने उसके सर पे प्यार से हाथ फिराया और उसे अपने सीने से लगाए रखा। पाँच मिनट बाद आईसीयू का दरवाज़ा खुला। पहले रहीम की अम्मी गई मिलने, वो बाहर आके बेहद रोने लगी। फिर रहीम गया और फिर निशांत और फिर बाकी के लोग उन्हें देख कर आए। रहीम के अब्बू सबको पहचान रहे थे।
रहीम बेहद खुश था कि उसके अब्बू बच गए। उसने बाजू में खड़े दीपांकर भैया को, जो कि उसके पड़ोसी थे और जो उसके अब्बू को सही समय पर हॉस्पिटल लेकर आए थे, उन्हें गले लगाकर उनका शुक्रिया अदा किया और बोला, आपकी वजह से अब्बू आज हमारे बीच हैं। दीपांकर ने उससे कहा, ये मैंने नहीं, मेरे भोले बाबा ने करवाया है और वो जो करते हैं वो सब सही करते हैं। रहीम की अम्मी निशांत से मिली और बोली, ये दो दिन से कुछ खा पी नहीं रहा सही से, अब तुम आ गए हो तो संभालो अपने दोस्त को। रहीम की अम्मी को निशांत के बारे में रहीम हर रोज़ कॉल करके बताता था। निशांत रहीम को हॉस्पिटल की कैंटीन में लेके गया, पर वहाँ का खाना ऑर्डर करना उसके बस से थोड़ा सा बाहर था, तो वो रहीम को लेके हॉस्पिटल के बाहर आ गया। उसने कहा, पहले मंदिर चलते हैं। रहीम और निशांत पास के मंदिर गए और फिर प्रसाद चढ़ाया, भगवान का शुक्रिया अदा किया। फिर दोनों ने छोले कुलचे खाए। रहीम बेहद खुश था कि निशांत उसके लिए आ गया। अब तो ये पक्का था कि निशांत भी रहीम से बेहद प्यार करता है, क्योंकि एक बार कहने पे वो दौड़ा चला आया। उसके बाद दोनों हॉस्पिटल आ गए। रहीम एक बार फिर से अपने अब्बू से मिलना चाहता था, पर दिन में सिर्फ दो बार ही मिल सकते थे, वो भी पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए। रहीम की अम्मी ने उससे घर जाने को कहा, क्योंकि वो दो दिनों से जागा हुआ था और घर भी नहीं गया था। निशांत के समझाने पे वो घर जाने को रेडी हुआ। अम्मी ने उसे चाबी दी। रहीम निशांत के साथ निकल पड़ा घर जाने को। एक ऑटो में बैठे और दोनों चल दिए। तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद दोनों ऑटो से उतरे। रहीम निशांत को अपने घर लेके गया था। उसने ताला खोला और फिर अंदर गया। दरवाज़ा बंद किया और निशांत के सीने से कस के चिपट गया। निशांत ने उसे बड़े प्यार से संभाला। रहीम किसी छोटे बच्चे की तरह निशांत के आंचल में छिप जाना चाहता था। निशांत बस उसको कस के पकड़ के खड़ा हुआ था। रहीम ने अपनी आंखें बंद कर रखी थी। निशांत ने उसको सोफे पर लिटाया, उसका सर अपनी गोद में रखा। रहीम थोड़ी देर में गहरी नींद में सो गया। निशांत अभी भी उसके बालों में उंगलियां फिरा रहा था। फिर निशांत धीरे से उठा और वो नहाने के लिए बाथरूम ढूंढने लगा। उसने अपने बैग से कपड़े निकाले और उन्हें बाहर ही रखकर चला गया। वो नहा रहा था क्योंकि वो बस से आया था और बस से वो धूल मिट्टी में सन चुका था। निशांत अच्छे से नहा के टॉवल लगा के बाहर आया। उसने देखा तो रहीम चैन की नींद सो रहा था। उसने टॉवल निकाली, अपने सर के बाल पोंछे और खुद को सुखाया।
फिर निशांत ने कपड़े पहने और रिलैक्स होके सोफे पे बैठ गया। उसके पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आ रही थी। वो खाना चाहता था, पर वो किससे कहता? तो उसने दो ग्लास पानी पी लिया। शाम के करीबन सात बजे तरफ रहीम की जब नींद टूटी, उसने देखा तो निशांत पानी पी रहा था। रहीम बोला, आपने कुछ खाया है या नहीं? निशांत बोला, अभी नहीं, चलो अब तुम जाग गए हो, बाहर चल के कुछ खा लेते हैं। रहीम जल्दी से फ्रेश होके आया और फिर ताला लगा के दोनों बाहर चले गए। दोनों ने बीस रुपए वाले गन्ने का जूस पिया, फिर समोसे खाए। रहीम की अम्मी का फ़ोन आ रहा था। वो पूछ रही थी कि कितनी देर में आओगे, तो रहीम ने बताया अभी बस निकल ही रहे हैं, और दोनों निकल पड़े हॉस्पिटल के लिए। वहाँ जाके रहीम ने चाबी अम्मी को वापस दे दी। वो दानिश और खाला खालू को लेकर घर चली गई। रहीम ने बोल दिया कि वो और निशांत आज फिर रात यहाँ रुकेंगे एक साथ। अम्मी ने पूछा, खाने का क्या? रहीम बोला, बाहर का खा लेंगे। फिर वो सब चले गए। रहीम ने बोल दिया कि वो और निशांत आज रात यहाँ रुकेंगे। अम्मी थोड़ा सा सटपटाई हुई थी इस बात को सुनकर, पर फिर उन्होंने जाने दिया, क्योंकि उन्होंने रहीम से निशांत के बारे में काफ़ी कुछ अच्छा अच्छा सुन रखा था। रात में जब आईसीयू के दरवाजे पंद्रह मिनट के लिए दोबारा खुले, तब रहीम फिर से अपने अब्बू से मिल पाया। निशांत बाहर रहीम का इंतज़ार करता रहा। उसके बाद दोनों बाहर गए, आलू के पराठे खाए। रात गहरा रही थी, लोग कम होते जा रहे थे। सोने के लिए सिर्फ एक बेंच बची थी, बाकी सबने सारी जगह पर कब्जा कर रखा था। रहीम जल्दी से बेंच पे बैठ गया और निशांत को बुला लिया। दोनों बैठे हुए थे। रहीम बोला, सॉरी मैंने आपको रोक लिया रात के लिए, पर अगर रात में कोई ज़रूरत पड़ी तो शायद बुलाएं। डॉक्टर पर पिछले दो दिनों से बुला नहीं रहे हैं, लेकिन फिर भी। निशांत ने कहा, कोई बात नहीं, मैं यहाँ आया ही तुम्हारे लिए हूँ, तो तुम्हारे साथ ही रहना है मुझे। कुछ देर दोनों बात करते रहे। फिर रहीम बोला, आप सो जाओ। पर निशांत ने रहीम को लिटा दिया। थोड़ी देर बाद उस पतली सी बेंच पे रहीम ने निशांत को भी खींच लिया। हॉस्पिटल में एसी चल रही थी। दोनों लड़कों को ठंड लग रही थी, तो उन्होंने चादर ओढ़ ली और एक दूजे को कस के गले लगा के सो गए। अगले दिन निशांत अपने घर वापस चला गया, रहीम से ये वादा लेकर कि रहीम आएगा उससे मिलने सर्दियों में। कहानी में आगे क्या हुआ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।